जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Hopefully C S F L D C A S I 2022 की प्रिपरेशन आप बहुत अच्छी तरह से कर रहे होगे और अब आपका प्रिपरेशन जो है कंप्लीट हो चुका होगा, ठीक है। देखो अब ये समय, अ, जो है बुक लगा, बुक उल्टा के और, अ, एक एक चैप्टर पढ़ने का नहीं है। अब समय है कि प्रैक्टिस सेट लगाओ और मैक्सिमम मार्क्स पाओ। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस सेट इस टाइम प्रिपेयर करेंगे वही आपका जो है नंबर जो है बढ़ाएगा और सिलेक्शन दिलवाएगा। जो स्टूडेंट इस टाइम प्रैक्टिस पेपर नहीं लगाएगा उसका सिलेक्शन होना बहुत टफ है। प्रैक्टिस सेट से ही आपको पता चलेगा कहाँ क्या चीज़ प्रॉब्लम हो रहा है और उसी चीज़ को उस दिन आप सीख सकते हैं। तो सी-, अ, हम लोग लेके आ रहे हैं TEST SERIES 10। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया है कि सर आपका जो मैराथन वाला बैच था वो बैच तो हम लोग को पता नहीं चला, तो हम लोग एडमिशन ले नहीं पाए, तो हमें कुछ दूसरा बैच हम लोगों के लिए स्टार्ट करिए। तो 30 तारीख है आज, कल 31 मार्च से आप लोगों के लिए TEST SERIES 10 बैच स्टार्ट हो रहा है और ये बैच आपके लिए रहेगा कि प्रैक्टिस सेट लगाओ और मार्क्स पाओ, क्योंकि ये टाइम ही है प्रैक्टिस सेट लगाने का और प्रैक्टिस सेट से ही चीजों को सीखने का, ठीक है। तो चलिए इस टेस्ट सीरीज में हम, हमारा एम रहेगा कि 140 प्लस मार्क्स लेके आए और यदि हम 140 प्लस मार्क्स लेके आते हैं तो 100% सिलेक्शन हमारा होगा, ठीक है। टेस्ट सीरीज के बारे में मैं आपको बता देता हूं। देखिए तो 31 तारीख यानी कल से, कल पूरा दिन जो है आपको करवाया जाएगा मैथ्स, इंग्लिश और जीके के जहां जहां से मेन मेन क्वेश्चन आता है उसका पूरा क्लास आपको प्रोवाइड किया जाएगा। उसका पूरा क्लास आपको प्रोवाइड किया जाएगा कि पूरा वो, अ, लिंक दे देंगे हम लोग आपको। पूरा दिन कल आप मैथ इंग्लिश जीके उस लिंक को देख लो, तो आपका पूरा मैथ इंग्लिश जीके 1 डे में कंप्लीट प्रिपेयर हो जाएगा। <clears throat> अगले दिन 1 तारीख से हम लोग एक टेस्ट पेपर लगाएँगे मॉर्निंग में और दूसरा test paper, test paper number 1 और टेस्ट नंबर 2 वो हम लोग लगाएँगे इवनिंग में, जो भी टाइम आपके लिए सूटेबल हो, ठीक है ना। तो दो टेस्ट पेपर यदि हम कल से लगाना, परसों से 1 तारीख से लगाना शुरू करें तो देखो test number 1, test number 2, test number 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10। ये 10 टेस्ट, 10 टेस्ट का मतलब होता है 200 गुने 10, 2000 क्वेश्चन आपने प्रिपेयर कर लिया।
तो यदि 2000 क्वेश्चन प्रिपेयर कर लिया तो इससे आपको पता चल जाएगा कि कितना क्वेश्चन आप कर पा रहे हो, कौन सा क्वेश्चन नहीं कर पा रहे हो और वो सीखने की जरूरत है। तो सपोज करो आपने टेस्ट नंबर वन लगाया और आपको लगा कि यार मुझे ये क्वेश्चन मेरा गलत हुआ, ये जीके का क्वेश्चन मेरे से नहीं आया, तो उसी दिन उसी दिन अपने को वो सीखना है, ठीक है। मान लो हम लोग टेस्ट सीरीज वन का जो टाइम रखेंगे मॉर्निंग में रखेंगे nine A M, nine A M आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आप या ऐसा करते हैं मॉर्निंग में सिक्स ए एम रखते हैं, सिक्स ए एम में आपको टेस्ट नंबर वन प्रोवाइड कर देंगे हम लोग। आप कभी भी तीन घंटे लगा के कर सकते हो। टेस्ट पेपर टू हम लोग प्रोवाइड कर देंगे शाम में आपको फिर से सिक्स पी एम में, ठीक है। तो इस बीच का छह बजे सुबह से छह बजे शाम तक का जो टाइम रहेगा, आपने टेस्ट पेपर वन किया, जो आपको लगा कि ये ये चीजें नहीं आई वो क्वेश्चन उसी टाइम सीख लो। नहीं आता तो आपका जो test series test series ten group होगा, ग्रुप का नाम होगा टेस्ट सीरीज टेन, उस ग्रुप में आप अपना वो डालो प्रॉब्लम कि सर मुझे ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है, टीचर यहां से हेल्प करेंगे, ठीक है। फिर दूसरा टेस्ट लगाओ इवनिंग में, फिर देखो कहां प्रॉब्लम हुआ, फिर वो अपना प्रॉब्लम जो है उसी दिन सीखो, उसी टाइम सीखो कि हाँ मुझे ये क्वेश्चन नहीं आया, मैं ये क्वेश्चन सीखूंगा, ये क्वेश्चन नहीं आया, ये जीके मैं अभी याद करूंगा। और जहां प्रॉब्लम तो ग्रुप में आप पूछ सकते हैं अपने टीचर से कि सर मुझे यहां प्रॉब्लम आ रही है, ये क्वेश्चन नहीं आ रहा, मुझे बता दीजिए। क्लियर? ठीक ऐसे ही हम लोग टेस्ट नंबर तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, पांच तारीख तक हम लोग दस टेस्ट पेपर खत्म कर लेंगे। उसके बाद हमारे पास बचेगा छह तारीख, सात तारीख, आठ तारीख, नौ तारीख। नौ तारीख को तो पेपर ही है, ठीक है। तो छह, सात, आठ, तो सिक्स को, सिक्स को पूरे दिन हम लोग मैराथन करंट अफेयर क्लास करेंगे, marathon marathon current affair class, ठीक है। और उससे करंट अफेयर के टेन क्वेश्चन आपके वहां से लगभग टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन आप देखिए करंट अफेयर का आ रहा है। तो जहां जहां से चीजें करंट अफेयर में पूछी जा रही है उस दिन हम मैराथन क्लास में सारा करंट अफेयर कर लेंगे, ठीक है। तो आपका करंट अफेयर भी प्रिपेयर हो गया छह तारीख को, ठीक है। सात आठ दो दिन बचता है कि ये जो आपने टेस्ट सीरीज दिया, करंट अफेयर किया, मैराथन, ये मैथ इंग्लिश जीके का क्लास किया, इसमें जहां जहां आपको लगा था कि यार ये चीज मुझे यहां प्रॉब्लम हुई थी, ये चीज नहीं आया था, वो दो दिन देखो, दो दिन फिर भी बच रहा है। कितना, यदि आप टाइम हैक निकालो, मैनेज करो तो कितना मैनेज कर सकते हो। सात और आठ दो दिन फिर से कंप्लीट प्रिपरेशन करो, फिर से आप ये मैथ जीके इंग्लिश का फिर से वीडियो देखो, करंट अफेयर देखो, जहां प्रॉब्लम आया सीखो, जो चीज नहीं आया वो अपने टीचर से पूछो। तो दो दिन और आपके पास मिल गया। और नौ तारीख को आप एग्जाम पूरे कॉन्फिडेंस के साथ दे के आओ कि आज मैं पेपर दूंगा और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज में आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं? टेस्ट सीरीज का फी 499, यदि आप देखोगे एक दिन का पानी भी जो है ना, आप इससे ज़्यादा आदमी पी लेता है, तीस रुपये पैंतीस रुपए से ज़्यादा तो चालीस रुपए का एक बॉटल पानी पचास रुपए का आ जाता है, ठीक है। तो उससे भी आपका टेस्ट टेस्ट जो है कम है, फी कम है, चार सौ निन्यानवे रुपए। ये फी आप हमारे इस नंबर पे nine two zero five three three zero six seven one PhonePe, Google Pay, Amazon Pay पे कर सकते हैं पे। बैंकिंग नेम आपको शो कर देगा राकेश कुमार ठाकुर। और यदि कोई ऑनलाइन बैंकिंग करता है तो ये सारा डिटेल दे दिया। यदि आप क्रेड ऐप यूज करके क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं फी पे, तो इसी डिटेल से आप फी पे कर सकते हैं। फी पे करने के बाद उसका स्क्रीनशॉट या रिसिप्ट, ठीक है, वो शेयर कर दीजिए, अपना नाम और L D L D C E दो हज़ार बाईस टेस्ट सीरीज ग्रुप टेन ये लिख के इसी number nine two zero five three three zero six seven पे आप सेंड कर दीजिए। आपका ग्रुप में नाम ऐड हो जाएगा और जो शेड्यूल बताया गया है अभी तीस तारीख से, उस शेड्यूल पे आपको एक एक चीज मिलने लग जाएगा और आपका प्रिपरेशन इन दस दिनों में भी इतना बोल्ड प्रिपरेशन होगा कि जहां आप मार्क्स जो है चालीस पैंतालीस ला पा रहे थे वो एक, एकदम से बूस्ट कर जाएगा। अपना एम रहेगा, अपनी, अपना टारगेट रहेगा कि 140 प्लस मार्क्स हम लोग गेन करें ताकि 100% हमारा सिलेक्शन हो जाए। तो देर ना करके आज ही से एडमिशन लेना स्टार्ट करो और 100% कॉन्फिडेंस से जिस दिन जाओगे पेपर देने तो पेपर दो कि तुम्हारा विजय हो। चलिए तो मिलते हैं टेस्ट सीरीज में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और यदि किसी को लगता हो कोई प्रॉब्लम कुछ पूछना हो तो इसी नंबर पे फोन करके वो पूछ भी सकते हैं कि सर आ, कुछ भी आपका डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो इस नंबर पे कर सकते हैं। अदरवाइज फी पे कीजिए, उसका स्क्रीनशॉट दीजिए, नाम LDC 2022 TEST SERIES, LDC 2022 लिखने की जरूरत नहीं है, टी एस टेन लिख दो, मतलब टेस्ट सीरीज ग्रुप टेन, ठीक है। तो आपका एडमिशन हो जाएगा, ठीक है, ग्रुप में नाम ऐड हो जाएगा और आपका शेड्यूल के अकॉर्डिंग आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और यदि स्टिल कोई भी डाउट हो तो इस नंबर पे आप कॉल करके पूछ सकते हो। चलिए तो मिलते हैं टेस्ट सीरीज में। जय हिंद जय भारत।